आज हम लोग मोहर सॉल्ट का 250 fifty M L one by twenty molarity का standard solution बनाएँगे। इसके लिए जो मटेरियल रिक्वायर्ड्स हैं वो है ferrous ammonium sulphate, जिसे मोहर सॉल्ट भी कहते हैं। ये है हमारा डिजिटल वेइंग बैलेंस या केमिकल बैलेंस भी कहते हैं। ये है हमारा volumetric फ्लास्क, इसमें 250 ml पे एक मार्क लगा होता है। ये हमारी वेइंग बॉटल है और ये वॉच ग्लास है। इन दोनों में से कोई भी हम लोग एक यूज़ कर सकते हैं वे करने के लिए। यह है 250 ml beaker, यह है डिस्टिल्ड वाटर और ये है डाइल्यूट H2SO4। यह फनल है, यह है हमारा स्टीरर, ये है डिस्टिल्ड वाटर, थोड़ा बीकर में भी ले रखा है हमने। ये है पिपेट है ये, और ये है स्पैचुला केमिकल निकालने के लिए। पहले हम वे करेंगे। वे कितना करना है इसे हम इस तरीके से निकालते हैं। हमें पता है molarity is equal to mass of solute upon molecular mass into 1000 upon volume of solute to be prepared. अब इसको हम मैथमेटिकली इस तरीके से इसका फॉर्मूला लिख देखते हैं। M upon M equal to W B upon M B into thousand upon V. अब molarity है वन बाई ट्वेंटी और मास हमें निकालना है, मो, मोलर मास की जगह थ्री नाइन्टी टू रख दिया, upon into one thousand upon two fifty. अब इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा वेट आ जाएगा 4.9 ग्राम्स। बड़ी इजी calculation है। तो हम 4.9 ग्राम मोहर सॉल्ट वे करेंगे। तो हम वॉच ग्लास ले लेते हैं। वॉच ग्लास को डिजिटल बैलेंस पे रखा। अब इस पे 38.6 इसका वेट आ रहा है, जिसको हम टेयर कर देंगे। टेयर करने से पूरा वेट ज़ीरो हो जाएगा, तो हमें कुछ लेस नहीं करना पड़ता है। इसमें एक फ़ायदा ये रहता है, इसमें हम डायरेक्ट 4.9 ग्राम वे कर लेते हैं। हमें वॉच ग्लास का वेट प्लस या माइनस ये सब नहीं करना रहता। ये सब 20 साल पहले होता था, अब जब जब से डिजिटल बैलेंस आ गए तब से कुछ नहीं होता। सीधे हम 4.9 वे कर लेते हैं और बहुत ही ईजिली हो जाता है। ये देखिए एग्जैक्ट 4.9 हो जाएगा। थोड़ा सा निकाला, ये 4.
ये देखिए 4.9 एग्जैक्ट हो रहा है ये। थोड़ा सा नीचे टेबल हिलने से ये ऊपर नीचे होता है, लेकिन ये 4.9 हो गया है। अब हम 4.9 ग्राम मोहर सॉल्ट को एक बीकर में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे इस तरीके से। खाली बीकर में हमने ट्रांसफ़र कर लिया। और इसमें हम वाटर नहीं ऐड करेंगे, इसमें करीब 50-60 ml हम डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड यूज़ करेंगे। डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड करीब 50-60 ml आराम से यूज़ कर सकते हैं। 60-70 भी हो जाए तो कोई बात नहीं है, उसको यूवे करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में हम इसको भी डिस्टिल्ड वाटर से वॉश ग्लास को भी हमने इस तरीके से वॉश कर लिया। इसके ऊपर पानी डालिए और वो वाटर बीकर में आ जाएगा तो सारा का सारा सॉल्ट हमारा ट्रांसफ़र हो गया है बीकर में। अब इसे थोड़ा सा स्टीयर करके डिज़ोल्व कर दीजिए। ferrous ammonium sulphate बहुत आराम से डिज़ोल्व हो जाता है। ये डिज़ोल्व हो गया। अब इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे volumetric फ्लास्क में। ये 250 ml का ही volumetric फ्लास्क है। 250 ml पे इसमें एक निशान लगा इस तरीके से आप कर डिज़ोल्व कर सकते हैं, लेकिन आपकी बुक में कहीं कहीं इस तरीके से पूरा एपरेटस दिया होता है तो इससे हम फनल इसमें अटक जाती है तो हमारे दोनों हाथ फ्री हो जाते हैं और हम आराम से अपना काम कर पाते हैं। इसको इस तरीके से volumetric फ्लास्क के अंदर डाल दीजिए सोल्यूशन और इसके बाद इसको बीकर को देखिए, इस तरीके से आप वॉश कर लीजिए, इसके अंदर वाटर डालिए। ये वॉश बॉटल है, वॉश बॉटल से डिस्टिल्ड वाटर डालिए इसमें और ये पूरा का पूरा, ताकि जो भी इसके अंदर सॉल्ट वगैरह लगा हो वो सारा का सारा ट्रांसफ़र हो जाए इस तरीके से। और थोड़ा थोड़ा डालना, ये नहीं कि 250 ml से ऊपर हो जाए, बस इतना ही रखना, थोड़ा थोड़ा करके डालना। ये देखिए हमने दो बार इसको वॉश कर लिया, बीकर को, स्टीरर को वॉश कर लिया, हर चीज़ को वॉश कर लिया। अब हम फनल को भी वॉश कर ले रहे हैं ताकि जहाँ भी कोई भी सॉल्ट का ट्रेसेस भी लगे हैं सॉल्ट के, वो भी हमारे ट्रांसफ़र हो जाएं volumetric फ्लास्क के अंदर। अब धीरे धीरे करके हमें इसको इसका मार्क तक, एक मार्क बना हुआ है, उस मार्क तक हमें भर देना है। लेकिन ऐसे नहीं करेंगे, जब बिल्कुल मार्क के पास में आ जाए तो हम छोड़ देंगे, रोक देंगे। अभी फुल नहीं हुआ है। अब हम ड्रॉप बाय ड्रॉप ऐड करेंगे। तो ड्रॉप बाय ड्रॉप किस तरीके से ऐड करते हैं, अब volumetric फ्लास्क हटा लीजिए और पिपेट ले लीजिए।
अब पिपेट में थोड़ा सा डिस्टिल्ड वाटर सक कर लीजिए। ये देखिए, पिपेट में डिस्टिल्ड वाटर को सक कर लिया और ये देखिए एक एक ड्रॉप करके हम इसे एक दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से ड्रॉप करके हमने उसको बिल्कुल मार्क तक हमने भर दिया है और ये 250 ml हमारा तैयार हो गया है standard solution of Mohr salt. One by twenty standard solution Mohr salt हमारा तैयार हो गया है। अब इसकी calculation जो आप बुक में कॉपी में लिखेंगे वो है preparation of standard solution of M by twenty Mohr salt. तो हमें molarity का फॉर्मूला पता है, molarity is equal to, पहले हम लिखेंगे weight of the Mohr salt is 4.9 gram and volume of the solution is 250 ml. Now formula molarity equal to WB upon MB into 1000 upon 250। तो WB weight है हमारा 4.9 ग्राम, मॉलिक्यूलर वेट है 392 into 1000 upon 250। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो molarity हमारी आ जाएगी वन अपॉन ट्वेंटी या zero point zero five M. तो बेटा हम जब डिजिटल बैलेंस पे वे करते हैं तो हमें एम्प्टी वॉच ग्लास का वेट लेने की ज़रूरत नहीं होती, वो एनालिटिकल बैलेंस से जब हम करते थे तो हमें उसकी ज़रूरत पड़ती थी।